ये परमार्थ मार्ग क्या किसी भी मार्ग में आप जाएंगे तो ऐसे कायर पुरुष का किसी भी मार्ग में अधिकार नहीं होता, किसी भी मार्ग में। अभी तो प्राण पोषण देह भाव में ही लगा हुआ है। समर्पण किसका हुआ? मन का कि तन का कि भाव का कि संबंध का। नाटक करते हो तो भागना ही पड़ेगा। उसी समय लेख मिटाल दिया जाता है। अगर लेख के अनुसार ही पूरा जीवन चले तो भगवत प्राप्ति किसी के भाग्य में नहीं। कुंडली जचवा लो अच्छे जो ज्योतिषाचार्य हो कि क्या मेरे जीवन में लिखा है भगवत साक्षात्कार होगा। श्रीलम प्रेम रसैक जोषण महो जागरति vrindavan. कैसे कष्ट सहकर महापुरुष जन उस परम पद को प्राप्त किए। हम अपने घर में रहते हुए जैसे ऐसे भगवत प्राप्ति कर रहे हैं। बोलो क्या कष्ट है? महापुरुषों ने एक एक टुकड़े मांगे हैं जाकर, वो भी दो दिन तीन दिन में रख लिए। दो टुकड़े प्राण पोषण के लिए पाले। रात दिन प्रिया प्रीतम की सेवा और भजन में अपने अपने तो श्री जी ऐसा नहीं, भरपेट भोजन दे रही, वस्त्र दे रही, कैसी जरा सी असुविधा प्रतिकूलता नहीं, नहीं ऐसा नहीं। ये परमार्थ मार्ग क्या किसी भी मार्ग में आप जाएंगे तो ऐसे कायर पुरुष का किसी भी मार्ग में अधिकार नहीं होता, किसी भी मार्ग में। एक चोर निषिद्ध कार्य करने चोरी के लिए चलता है तो प्राणों की बाजी लगा देता है कि मारा गया तो मर जाऊंगा, अगर अवसर मिला तो लूट के ले आऊंगा। अधर्म आचरण है, नीच आचरण है, उसमें भी वो प्राणों की बलिहारी देने के लिए तैयार है। हम तो सत्य सच्चिदानंद मार्ग में हैं। देखो शरीर छूटेगा, तुम इसे रोक नहीं सकते, तो धाम में छूटे, प्रभु के लिए छूटे, श्यामा श्याम का स्मरण करते छूटे। इतने कमजोर क्यों बन रहे हो? शरीर को लेकर के भाग क्यों रहे हो? सुविधाओं की मांग क्यों कर रहे हो? जब समर्पित है तो हमारे प्रभु सर्वज्ञ हैं, सर्वशक्तिमान हैं, किसी को भी प्रेरणा कर देंगे या स्वयं आ जाएंगे किसी रूप में, और ना आ जाए तो हम इस व्यवस्था के लिए थोड़ी हैं। चलो हमें बुलाओ, तुम आओ या हमें बुलाओ, हमें आपका सानिध्य चाहिए, हमें व्यवस्था नहीं चाहिए। तुम्हारी गरज हो तो करो। और हम तो अज्ञान के कारण ऐसी बात सोचते हैं। नहीं, मां पहले से व्यवस्था रखती है, वो कवल तभी पाएगी जब अपने बच्चे को पवा के देख लेगी पूरा तृप्त है, तब वो पाएगी। तो एक वात्सल्य में इतनी बड़ी ताकत है, तो वात्सल्य समुद्र प्रभु वो हमारी व्यवस्था नहीं करेंगे। कैसा अज्ञान भरा हुआ किसी व्यक्ति के हृदय में अगर ऐसी बात है तो अभी आश्रय नहीं लिया, शरणागत नहीं हुआ। इसलिए ये जीवन की बाजी जीतनी है तो मृत्यु के कब्जे से, काल के कब्जे से बाहर होने के लिए प्रिया प्रीतम के धाम की शरण ले लो। बहुत कृपालु है vrindavan, बहुत कृपालु है। आप इसे जड़ देश मत मानिए, ये आपको ऐसा दुलार करेगा। कह रहे हैं पोषण व्रत, समझो ना, ये पोषण व्रत इसका नियम है, व्रत है vrindavan का कि जो इसका आश्रय ले लेगा, जो vrindavan को अपना सर्वस्व समर्पित करके सर्वस्व मान लेगा, तो vrindavan उसका पोषण करेगा। और अशेष दोष क्षमा, कोई भी अपराध बन जाए सब क्षमा कर देगा, अशेष बकाया नहीं रह जाएगा कोई अपराध भोगने के लिए, सब क्षमा कर देगा। आप सर्वस्व भाव से कि सर्वस्व vrindavan, श्रीलम प्रेम रसैक जोषण महो जागर्ति वृंदावनम। श्री vrindavan अपना सर्वस्व जो प्रेम है, प्रिया प्रीतम, प्रिया प्रीतम का नाम, प्रिया प्रीतम की महिमा वो आपको प्रदान कर देगा। ऐसे महामहिम श्री vrindavan धाम का आश्रय स्वीकार करो। राग द्वेषाद्यनर्थम जहि जहि, बड़ी महिमा की बात है, समझना। हमारे हृदय को जो बांधे हुए है, ना बंधने पर भी, उसका नाम राग है। राग बोले बंधे हो कीर मरकट के नहीं, जैसे रस्सी में पंखा में जैसे एक पूला होता है, बांस को घुमाते रहो ऐसे घूमता है, ऐसे डाल दिया रस्सी में और उस पे दाना चुगा लगा दिया चिपकने वाले पदार्थ से। अब जैसे तोता आया, वो पकड़ा तो घूम गया, वजन पड़ते ही वो ऊपर टिका नहीं, घूम गया। अब उसको भ्रम हो गया, मुझे किसी ने पकड़ लिया। अब वो और कस के पकड़ लेता है, अगर वो छोड़ दे तो मुक्त है, पर वो छोड़ नहीं पाता, वो और पकड़ लेता है और ऐसा उसको आभास होता मैं बंधा हुआ हूं, और जो शिकारी होता है पकड़ लेता है। ऐसे ही मरकट की नाई बंदर, वो छोड़ दे अंदर से यदि खाद्य पदार्थ तो वो मुक्त है, पर उसको लगता है किसी ने पकड़ लिया। वो जो किसी ने पकड़ लिया लगता है, उसका नाम है राग। शब्द स्पर्श रूप रस गंध का राग, जो अनुकूल हुआ तो वही राग, और प्रतिकूल हुआ तो द्वेष हो जाता है। पूरी सृष्टि इसी में विचर रही है, राग और द्वेष में। राग द्वेष दोनों खोइए तब खोजिए पद निर्वाण। पहले राग दोष मिटाइए। बोले कैसे मिटेगा? श्रीपाद उपाय बता रहे। बोले राग द्वेषाद्यनर्थम राग और द्वेष ये दोनों अनर्थ ही करेंगे, अनर्थ, ये हानि ही पहुंचाएंगे, ये तुम्हें दुख ही, क्लेश, अशांति, जन्म, मरण यही पहुंचाएंगे, चाहे राग हो चाहे द्वेष हो। राग द्वेषाद्यनर्थम जहि जहि, त्यागो त्यागो। राग द्वेष से कोई भी व्यवहार, कोई भी वर्ताव, कोई भी चिंतन मत करो। ये अपना, ये पराया, ये गुणवान, ये अधम, राग द्वेष, अनुकूलता, प्रतिकूलता, ये नहीं। कैसे छूटेगा राग द्वेष? देखो आप एकांत में जब हो तो आप देखना, राग द्वेष की लीला तुम्हें दिखाएं। एकांत में जब आप बैठेंगे फिर बिल्कुल छोड़ दो एकदम, देखो क्या हो रहा है। कोई रागात्मक वस्तु, व्यक्ति, स्थान का चिंतन या द्वेषात्मक वस्तु, व्यक्ति, स्थान, घटना का चिंतन, दो में ही हो गया, आप देख लेना। और जब सहज छोड़ दो और मंत्राकार वृत्ति, नामाकार वृत्ति, मतलब राग द्वेष मिटने की स्थिति में हो गए। अब देखो आपके अंदर चल क्या रहा है। किसी भी वस्तु, व्यक्ति, स्थान, घटना का रागात्मक चिंतन अनुकूल या द्वेषात्मक प्रतिकूल चिंतन, इसी में विचरते हैं। देख लो, अभी शांत होके देख लो क्या आता है तुम्हारे अंदर। अगर स्मरण चल रहा है प्रभु का, फिर राग द्वेष पर शासन हो चुका है, अब वो नष्ट होने वाला है। आगे कह रहे हैं कैसे नष्ट होगा, तो भगवान नाम मात्र प्रतापाद, स्पष्ट, ये अमृतमयी बात, यही विश्राम स्थली है, समझ लीजिए। सब साधन करके ये विश्राम स्थली है, यहां आकर विश्राम हो जाता है। आप पहले से मान लो तो दौड़ना नहीं पड़ेगा। राग द्वेष यदनर्थम जहि जहि, त्यागो त्यागो इनको। कैसे त्यागे? तो बोले भगवन नाम मात्र प्रतापाद, केवल भगवन नाम जप के प्रभाव से, प्रताप से आपके राग द्वेष मिट जाएंगे। सारी की सारी समस्या राग द्वेष से है। शरीर में राग तभी भागना होता है, क्या भागना, कहां भाग के जाओगे? काल, कर्म, स्वभाव, गुण, मृत्यु, ये तुम्हें पीछा थोड़ी छोड़ेंगी। चाहे जहां भाग के चले जाओ, ये पीछे ही रहेंगी। जो जैसा लिखा है वैसा ही आपको भोगना पड़ेगा। अगर बचत हो सकती है तो धाम के आश्रय सब लिखा पड़ा मिट जाएगा। नहीं, किसी के भाग्य में नहीं लिखा हो तो vrindavan में मरेगा। जब हम निष्ठा लेते हैं सत्संग से कि आप तो आजीवन vrindavan वास, उसी समय लेख मिटाल दिया जाता है। अगर लेख के अनुसार ही पूरा जीवन चले तो भगवत प्राप्ति किसी के भाग्य में नहीं। कुंडली जचवा लो अच्छे जो ज्योतिषाचार्य हो कि क्या मेरे जीवन में लिखा है भगवत साक्षात्कार होगा।
ये तो भगवान की कृपा से साधु समागम और साधु समागम की कृपा से भजन में स्थिति और भजन की कृपा से सब राग द्वेष शुभ अशुभ भस्म, अब नवीन भगवत पार्षद स्वरूप। ये भाग्य का विषय नहीं, ये कृपा का विषय है। भगवान नाम मात्र प्रतापाद। एक बहुत बड़े ज्योतिषाचार्य थे, तो उन्होंने अपने जीवन को विचारा कि मेरी मृत्यु कहां होगी, तो जल में मगरमच्छ से। अब उनके हृदय में भय लगा कि जल तो सरोवर नदी सब जगह होता है और कहां मगरमच्छ है कैसे पता चले। तो अपनी जमीन बेच दी, घर बेच दिया और रेगिस्तान स्थान जहां बहुत ही जल का अभाव होता है ऐसे स्थान में जाके जगह खरीदी, मकान लिया। और भारी ज्योतिषाचार्य थे। अब जब लोगों को पता चला कि इनकी ज्योतिष तो बड़े जोर के है, धीरे धीरे उनका यश राज दरबार में पहुंचा, बुलाए गए। बड़ी ज्योतिष की प्रवीणता देकर राजा ने उन्हें आचार्य पदवी पर विराजमान कर लिया। बड़ा सुख चैन से आनंद से जीवन कटने लगा। राजा के पास आचार्य पदवी पे तो हर सुख सुविधा सब। राजा के संतान नहीं थी, जिस दिन से उनको आचार्य पदवी पे बैठाला गया राजा के भाग्य खुल गए। रानी गर्भवती हुई, पुत्र हुआ। अब तो और महाराज का स्वागत, जब से आचार्य पदवी पे बैठे खुशहाल जीवन। बारह वर्ष में कुंभ पड़ता है, छह वर्ष में अर्ध कुंभ पड़ती, बारह वर्ष में कुंभ पड़ा, योग माघ मकर गति, तीर्थराज प्रयाग। उन्होंने ब्राह्मणों से कहा कि हमारी इच्छा है कि संगम में स्नान करके और संत महात्माओं की सेवा और ब्राह्मणों को दान, गौदान, अन्नदान, स्वर्णदान ये सब करें। अन्य ब्राह्मणों ने कहा महाराज ये तो आपके स्वभाव और सामर्थ्य के अनुकूल ही है, हम बिल्कुल राजी हैं। पर जो आचार्य पदवी थे में थे उन्होंने कहा नहीं, हम प्रयागराज नहीं जा सकते। उनका क्यों नहीं जा सकते, आप हमारे आचार्य हैं। उनका नहीं जा सकते, हम नहीं जाएंगे। तो राजा का एक स्वभाव होता है, एक दो बार के बाद फिर अपने आप नजर में उसके पद का प्रभाव जागृत हो जाएगा। तो उनका आपको तो जाना ही पड़ेगा, क्या बात है आप नहीं जाने की बात कर रहे हो। तो उनका महाराज अब आपसे छुपाओ नहीं, मैं ज्योतिषाचार्य हूं, आप जानते हो, और हमने अपनी कुंडली स्वयं बनाई है और मेरी मगरमच्छ से मृत्यु है जल में, इसलिए मैं नहीं जाऊंगा प्रयाग। अच्छा तो ये बात है।
लड़के ने कहा बारह वर्ष का कि अगर आचार्य नहीं जाएंगे तो मैं भी नहीं जाऊंगा। उनका तेरे को ही लेकर तो सब दान पुण्य करना है। उनसे कहा देखो गंगा में ऐसे जाल डलवा देंगे और सैनिक हमारे अस्त्र लिए तैनात रहेंगे, इधर इधर यमुना में डलवा देंगे, पूरा त्रिवेणी जाल से छनवा देंगे, हर जीव को निकालकर साइड में कर देंगे। आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आप चलिए और आप गंगा स्नान कीजिए, संगम स्नान कीजिए, कोई भी जीव आपको छू नहीं सकता। राजा है उनके पास तो सब साधन। जब वहां गए तो प्रातः स्नान के लिए राजा रानी राजकुमार ब्राह्मण लोग मंत्रोच्चारण, पंडित जी का बाहर से हम कर सकते हैं सब। राजकुमार ने कहा हम बच्चे होकर के यहां खड़े, आप इतने जल में तो आकर संकल्प दिलाइए। सब ब्राह्मणों ने कहा कि देखो आप आचार्य हो, आपको तो बोले हम अंदर प्रवेश, बोले आप क्या देखो जाल पड़ा हुआ है, सब छान लिया गया है। इतने में अंदर गए तो वो जो लड़का था ना वो अंतर ध्यान हो गया और मगरमच्छ बनकर पंडित जी को लील के चला गया। काल ही पुत्र बनकर गया, खा के चला गया, राजकुमार बन। आप क्या काल पर विजय प्राप्त कर सकते हैं, मृत्यु पर विजय प्राप्त कर सकते हैं? चाहे जितना ये धाम नाम ये सामर्थ्यशाली हैं, ये आपको बचा लेंगे। इनके बचाने का स्वरूप क्या है? जब भगवान शुकदेव जी पधारे, परीक्षित जी आमरण अनशन व्रत लिए हुए हैं, और जब पता चला कि सात दिन में भयंकर विषधारी तक्षक नाग काटेगा और मृत्यु हो जाएगी, सात दिन तक भगवत चर्चा सुनाई और फिर पूछा, बेटा परीक्षित तुम्हें तक्षक से कोई भय है? बोले गुरुदेव करोड़ों मृत्यु एक साथ यदि प्रहार करें तो आपकी कृपा से कोई भय नहीं। ब्रह्मस्वरूप बेटा परीक्षित तो तुम निर्भय हो, गुरुदेव आपकी कृपा से स्वरूप बोध हो गया, अब देह का कोई भी छूटने का भय नहीं। ये स्थिति हुआ। सारी व्यवस्था जन्मेजय जी ने कर दी थी, कीड़ा भी नहीं प्रवेश कर सकता। एक विशाल खंभ, उसके ऊपर महल, कहीं कोई सीढ़ी नहीं, आसपास मंत्रों से घेरा बना हुआ है, बड़े बड़े विद्वान जो उस बात के सर्प विष उतारने वाले, सर्प को स्तंभित कर देने वाले, उस समय मंत्रवेत्ता, कोई भी कीड़ा प्रवेश नहीं कर सकता। जन्मेजय जी ने पूरी व्यवस्था कर रखी थी।
तक्षक विचार कर रहा था कैसे जाऊं। इतने में देखा एक ब्राह्मण बहुत शीघ्रगामी जा रहे थे। बोले कहां जा रहे हो? काश्यप नाम था उनका। वह सुना है परीक्षित जी को सर्प डसेगा तो मैं जिलाऊंगा। बोले इतना तुम्हें मंत्र बल में अहम है, तुम तक्षक के काटे हुए को जिला सकते हो? बोले अवश्य। तो बोले मैं ही तक्षक हूं। एक वृक्ष उसमें लकड़ारा काट रहा था लकड़ी, वृक्ष की जड़ में फण मारा तो पूरी आग लग गई, राख हो गया। कमंडल से जल लिया, मंत्र पढ़ा, मारा तो पूरा नवीन हरा वृक्ष और लकड़हारा वैसे जीवित। तो उनका तुम्हें जो चाहिए ले लो, इसी के नीचे धन गड़ा हुआ है, तुम भेंट ही तो लेना चाहते हो, आगे बढ़ा। जो कुछ फल पुष्प ऋषिजन ले जा रहे थे भेंट देने के लिए, उन्हीं में इतना सूक्ष्म कि दिखाई ही न दे। बस जे भी परीक्षित जी के हाथ में रखा है, विशाल तक्षक रूप होगा, कोई टाल सका है क्या? श्री सुखदेव मुनि ने शरीर राग रहित करके स्वरूप में स्थित कर दिया। बस जैसे पुराना वस्त्र त्यागने में कोई कष्ट नहीं होता, ऐसे ही महाभागवत जनों को शरीर त्यागने में कोई कष्ट नहीं होता। राग का नाश होना ही सर्व साधनों का फल है, पर वो कैसे नाश होता है? भगवान नाम मात्र प्रतापाद। बस यही विश्राम भूमि है। हर समय राधा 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 राधा, ये तर्क वितर्क छोड़ो, क्यों में छोड़ो, पान करो राधा नाम सुधारसम, फिर आपको खुद अनुभव में आएगा। अभी तो प्राण पोषण देह भाव में ही लगा हुआ है। समर्पण किसका हुआ? मन का कि तन का कि भाव का कि संबंध का? नाटक करते हो तो भागना ही पड़ेगा। अगर जीवन समर्पित है तो तन समर्पित, मन समर्पित, प्राण समर्पित, संबंध समर्पित, सर्वस्वाश्रित। तो शब्द आगे लिखा है पोषण व्रत। ये vrindavan का व्रत है कि उसका पोषण होगा। और आगे मुपेता शेष दोष क्षमा, जितने अपराध तुम्हारे बनेंगे वो vrindavan क्षमा कर देगा। राधा माधव को मोहित किए हुए vrindavan, vrindavan परित्यज्य पादमेकम न गच्छति, एक कदम भी हमारे युगल सरकार vrindavan से बाहर नहीं जाते। कभी किसी रसिक महापुरुष को अगर कहीं वो तो जहां होगा वहां पहले vrindavan उसके हृदय में प्रकाशित होगा, फिर प्रियालाल का साक्षात्कार होगा। मनमथ कला सर्वस्व कोशम प्रिया प्रीतम की प्रेम रस लीला, जो एकदम एकांतिक है।
जैसे महाराजा के राज दरबार का वैभव खुला है, जैसे ही हरिवंश प्रताप रूप गुण वय बल श्याम उजागर, ये राज दरबार है। चारों वेद जिनका यश गान करके नेति नेति कहते रहते हैं, अठारह पुराण स्मृति सब महिमा का गान करते हुए हाथ उठा के कहते हैं कि हम आपका पार नहीं पा सकते। ये राज दरबार। और ये एकांतिक प्रेम, जहां श्री लाडली जी की सखियों की कृपा दृष्टि से भाव स्वरूप की प्राप्ति होने पर ही प्रवेश होता है। जिन गोपीजनों की अद्भुत प्रेम महिमा आचार्यों ने गाई है, तिन गोपिन ते दुर्लभ माई, नित्य विहार सहज सुखदाई। श्रीपति दुर्लभ, श्रीपति के लिए भी कह दिया, शिव श्रीपति यद्यपि लल चाही मन प्रवेश ते। ये एकांतिक प्रियाजू का महल है। राधा माधव मुग्ध, कितनी सामर्थ्य vrindavan की है। प्रिया प्रीतम को मुग्ध किए हुए हैं। लालजू की एक झलक ब्रह्मबोध संपन्न महापुरुष को अधीन करने के लिए संपूर्ण सामर्थ्य युक्त, एक झलक मात्र। देखो ना, बंशी विभूषित करा नवनीरदा, कह कृष्णात् परम किमपि तत्व हम न जाने। अद्वैत वेदांत के सिद्ध महापुरुष हैं श्री मधुसूदन सरस्वती जी महाराज। कह रहे कृष्ण से बढ़कर कोई परम तत्व है मैं नहीं जानता। ऐसे श्री कृष्ण हमारी प्यारी जू के प्रेम के अधीन है। ऐसे प्यारी जू और प्यारे जू को vrindavan अपने अधीन किए हुए है। ऐसे vrindavan ने हमें स्वीकार किया है।